राम की नगरी अयोध्या, जहां एक बार फिर से जुट रहे हैं हजारों हजार की संख्या में लोग। और फिलहाल इस वक्त मैं मौजूद हूं सरयू तट पर। सरयू तट जहां पर हमने देखा है कि छोटी दीपावली के दौरान का कार्यक्रम हो या फिर वक्त वक्त पर अयोध्या में जो भी कार्यक्रम होते हैं, इसकी खासी महत्ता होती है, क्योंकि जो भी लोग यहाँ पर आते हैं सरयू तट पर आते हैं और यहाँ पर आरती होती है, लोग स्नान करने के लिए आते हैं, इसकी अपनी महत्ता है। और आज भी एक बार सरयू तट पर फिर से एक रौनक है और वो इस वजह से है क्योंकि उद्धव ठाकरे जब यहाँ पर पहुंचेंगे तो शाम को यहाँ पर आरती भी करेंगे, सरयू की आरती भी करेंगे। सामने रामघाट है और फिलहाल उसके पीछे बड़े-बड़े मंदिर भी नजर आ रहे हैं, ऊंचे-ऊंचे मंदिर। लेकिन मांग हो रही है एक भव्य राम मंदिर की और भव्य राम मंदिर के मांग को लेकर के इस वक्त अयोध्या में काफी हलचल तेज है। एक तरफ जो है शिवसेना के कार्यकर्ता और उनके नेता जुट रहे हैं, तो दूसरी तरफ वो जो, अगर हम बात करते हैं तो वीएचपी और जो बाकी जो है हिंदू संगठन है उनसे जुड़े हुए जो साधु सन्यासी हैं वो सब जुट रहे हैं, क्योंकि सबकी मांग एक है कि राम मंदिर, भव्य राम मंदिर का निर्माण होना चाहिए। सरकार के ऊपर दबाव बनाने की भी कोशिश है, क्योंकि अलग-अलग संगठन है वो यही मांग कर रहे हैं कि अगर सुप्रीम कोर्ट से अब तक कोई निर्णय नहीं आया है तो सरकार को अध्यादेश लाना चाहिए। और इसी मांग को लेकर के अयोध्या में जुटे हुए हैं हजारों हजार की संख्या में लोग। और फिलहाल सरयू तट पर भी तैयारियां पूरी की जा चुकी हैं और यहां पर भी जब उद्धव ठाकरे पहुंचेंगे और उसके साथ ही में हजारों की संख्या में जो साधु संत पहुंचे हुए हैं वो सब भी यहां पहुंचेंगे। लिहाजा उसको देखते हुए तैयारियां की जा रही हैं, तैयारियां कुछ हद तक पूरी भी होती दिख रही हैं। तो कुल मिलाकर के अयोध्या के जरिए एक बार फिर से सरकार के ऊपर दबाव बनाने की कोशिश है। अयोध्या के जरिए, जरिए एक बार फिर से राम मंदिर के नाम को लेकर के हुंकार भरी जा रही है और मांग एक ही है कि हो जल्द से जल्द भव्य राम मंदिर का निर्माण। कैमरा पर्सन योगेश शर्मा के साथ अंकित गुप्ता, ABP News अयोध्या।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।